दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं जितने भी आपके फाइनल ईयर प्रैक्टिकल होता है उसके अंदर जो प्रैक्टिकल Examination होते हैं medicine के अंदर, वो सारे Examination इस वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करने वाला हूँ। ठीक है, ये मेरे नोट्स हैं, ये मैंने बनाए थे। तो इनसे जितने आप, मैं आप पहले ये बता देता हूँ कैसे कैसे हम प्रोसीड करने वाले हैं Examination को। तो medicine के अंदर जो प्रैक्टिकल Examination होते हैं, कोर्स होता है, वो आपको सबसे पहले हमें पता होना चाहिए जनरल Examination के बारे में। ठीक है, पहली चीज़। उसके बाद आता है आपका main CNS examination, CNS examination. तीसरा आपका abdominal examination, fourth respiratory examination, फिर CVS Examination. ये पांच चीज़ें हमें जो प्रैक्टिकल Examination होते हैं उनके अंदर पढ़नी होती हैं। General examination, CNS, abdominal examination, respiratory system examination and CVS। तो इनमें से जनरल Examination का कुछ रोल है, मेन रोल आता है प्रैक्टिकल Examination के अंदर CNS का, ये एक मेजर पार्ट होता है। और आपका एब्डोमिनल Examination, रिस्पिरेटरी सिस्टम और CVS का थोड़ा कम रोल रहता है। तो मेन फोकस रहेगा, हम बहुत डिटेल के अंदर जनरल CNS के Examination पढ़ने वाले हैं। उसके बाद हम जो बाकी पार्ट बच गया उसको पढ़ेंगे। ठीक है, ये तीन वाला पार्ट। तो सबसे पहले हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो मैं बता देता हूँ, जनरल Examination के अंदर तो सिंपल से कुछ पॉइंट है, लेकिन जो CNS Examination है उसके अंदर देखिए हम क्या क्या पढ़ेंगे। आपका जो हायर मोटर फंक्शन है, हायर मोटर फंक्शन वो पढ़ेंगे, रिफ्लेक्स पढ़ेंगे, आपका Cranial nerve Examination वो पढ़ेंगे। तो ये मेन मेन चीज़ें हम CNS के अंदर पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं हमारा जो physical examination है या जनरल Examination है medicine के अंदर उसको। तो जनरल Examination के अंदर सबसे पहली चीज़ देखते हैं हम पैलर। पैलर किसके लिए देखा जाता है? एनीमिया का साइन होता है। ठीक है, एनीमिया के लिए। सबसे फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि एग्जाम पूछेगा तो कि कहाँ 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 पर देखते हैं लोकेशन। तो सबसे पहला जो मेन पॉइंट होता है वो तो होता है लोअर पैल्पेब्रल कंजक्टिवा। लेकिन आपको पैलर के साथ जो ये होता है सेकंड पॉइंट, एक थर्ड पॉइंट इक्टेरस, वो भी कंपैरिजन में पता होना चाहिए कि ये आपका जॉन्डिस के लिए देखा जाता है, ये आपका अपर कंजक्टिवा में देखा जाता है, लेकिन जो पैलर है वो आपका लोअर पैल्पेब्रल कंजक्टिवा के अंदर देखा जाता है। तो कंफ्यूजन नहीं, कंफ्यूज नहीं होना इन दोनों के बीच में। तो इसके अलावा कौन सी कौन सी लोकेशन है देखिए, टंग है, टंग आपका टंग के ऊपर टिप और डोर्सम, वहाँ पर भी हम ये साइन देख सकते हैं। म्यूकस मेम्ब्रेन और पैलेट, नेल बेड्स और palm sole and general skin के सरफेस, इन लोकेशन पे हम एनीमिया देखते हैं। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको डिटेल के अंदर बताऊं उससे पहले आपको ये दिखा देता हूँ मैं क्या क्या पढ़ने वाले हैं। देखिए CNS Examination के अंदर हायर मोटर फंक्शन पहला पार्ट होगा, सेकंड पार्ट हम पढ़ेंगे इसके अंदर Cranial nerve Examination, थर्ड आएगा आपका Reflexes और फोर्थ आएगा मोटर Examination. ठीक है, ये हम CNS के अंदर पढ़ेंगे। और बाकी जो बच गया सेंसरी Examination भी CNS के अंदर आएगा, वो भी पढ़ेंगे। तो आपको एक और भी दे रहा हूँ मैं, फिर Abdominal Examination पढ़ेंगे हम। और उसके बाद जो आपको थोड़ा सा पार्ट है CNS, CVS और रिस्पिरेटरी सिस्टम, उसका डिस्कस करेंगे। तो ये बात थी कि सबसे पहले लोकेशन ऑफ पैलर की, lower palpebral conjunctiva, tongue, mucous membrane palate, nail beds, palm and sole and general skin surface. इसके अलावा हम क्या क्या देखेंगे, एक आता है कोइलोनिकिया, ये आपका जो आपका आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया होता है ना, उसके अंदर देखने को मिलता है। इसके अलावा हम capillary pulsation at nail bed देख सकते हैं, सीरियस केस में भी ये मिलता है। जो स्प्लिंग स्प्लिंटर हेमरेज होता है वो आपका बैक्टीरियल एंडोकार्डाइटिस का सजेस्टिव होता है, और फिंगर डिफॉर्मिटीज़। ठीक है, ये हम इसके साथ साथ देख सकते हैं, लेकिन ये मेन पॉइंट है पैलर की लोकेशन, किस लिए देखा जाता है, एनीमिया के लिए। सेकेंड जो जनरल Examination के अंदर आता है दोस्तों, वो आता है आपका साइनोसिस। साइनोसिस की साइट दो टाइप पूछी जाती हैं कि पेरिफेरल साइनोसिस और आपका सेंट्रल साइनोसिस, उसकी लोकेशन पता होना चाहिए। जो पेरिफेरल साइनोसिस होता है ना, वो आपका देखिए पहले सेंट्रल की बात कर लेते हैं। सेंट्रल के देखिए टंग आएगा सेंटर में, inner aspect of lip, mucous membrane of gum, palate and cheeks. तो आपका माउथ वाला पोर्शन है वहाँ पर हम देखेंगे सेंट्रल साइनोसिस। लेकिन टिप ऑफ नोज है, थोड़ा पेरिफेरल पार्ट है, ईयर लोबुल है, टिप ऑफ फिंगर है, पेरिफेरल पार्ट है, नेल बेड ऑफ फिंगर है, टोज है, पाम एंड सोल है, इनमें हम जो आपको देखेंगे जो पेरिफेरल साइनोसिस है। मैंने कैसे याद किया, सेंट्रल के अंदर आपका माउथ वाला पोर्शन है ना, वो आपको सेंटर के अंदर आपको रखना है। लेकिन टिप ऑफ नोज को छोड़ के जो बाकी पोर्शन है इसके अंदर जो पेरिफेरल पार्ट है, ear lobule, tip of finger, toes and nail beds, ये जितने भी हैं वो आपके पेरिफेरल साइनोसिस के पेरिफेरल पार्ट से आप याद कर सकते हो। तीसरी चीज़ हम देखते हैं जनरल Examination के अंदर इक्टेरस। इक्टेरस आपका होता है येलो डिस्कलरेशन ऑफ स्किन और एनी म्यूकोसा। ठीक है, ये आपको जॉन्डिस के लिए देखा जाता है मेनली। तो इसकी साइट हमें पता होनी चाहिए। जैसे एनीमिया के अंदर लोअर पैल्पेब्रल कंजक्टिवा था, यहाँ पर हम अपर कंजक्टिवा इसमें देखते हैं आपका येलो डिस्कलरेशन ऑफ स्किन। ठीक है, तो ये टेरेस के लिए होता है, जॉन्डिस के लिए। इसके अलावा under surface of gums, mucous membrane of palate, palm and sole and general skin surface. बाकी वाले कॉमन है, लेकिन पहला वाला आपको याद रखना है। ऊपर जॉन्डिस है, नीचे आपका एनीमिया है। ठीक है, आप कैसे याद रखोगे कि आपका जे बाद में आता है, ए पहले आता है, तो ए थोड़ा नीचे है और जे उसके बाद आता है एडिमा। तो नेक्स्ट आता है Examination के अंदर एडिमा। एडिमा आपका देखिए कौन सी जगह होती है जहाँ हम डेमोन्स्ट्रेट डेमोन्स्ट्रेट करते हैं इडिमा को? मिडिल मेलियोलस होता है, लोअर एंड ऑफ टीबिया होता है, upper part of sign shin bone होता है। यहाँ पर हम मेनली इडिमा को डेमोन्स्ट्रेट करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेगा Examination एग्जामिनर जो है कि इडिमा के टाइप कौन से कौन से होते हैं। इडिमा की कोज, इडिमा के दो टाइप के कोज हो सकते हैं दोस्त, पीटिंग और नॉन पीटिंग इडिमा। तो आपको नॉन पीटिंग के याद रखने हैं, बाकी जितने भी कोज हैं वो सारे पीटिंग के अंदर आ जाएंगे। तो नॉन पीटिंग के अंदर देखिए मिक्सोडिमा, लिम्फेटिक ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से इडिमा और एंजियोन्यूरोटिक इडिमा, ये तीन हैं, ये आते हैं आपके नॉन पीटिंग के अंदर। जो बाकी मेन मेन कोज बच गए, congestive heart failure, cirrhosis of liver, nephrotic syndrome, hyponatremia, hypoproteinemia, pericardial effusion, constrictive pericarditis, ये सारे आ जाएंगे पीटी इडिमा की कोज। ठीक है, तीन याद रखने हैं, मिक्सोडिमा, लिम्फेटिक ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से इडिमा और एंजियोन्यूरोटिक इडिमा, ये आपके हैं नॉन पीटिंग, बाकी हैं पीटिंग इडिमा के कोज। नेक्स्ट जो जनरल Examination के अंदर आता है, फिफ्थ चीज़ें देखनी होती हैं, क्लबिंग। ठीक है, ये लास्ट पॉइंट है, लास्ट सेकंड, उसके बाद हम CNS Examination स्टार्ट करने वाले हैं। तो क्लबिंग की देखिए नॉर्मल एंगल होता है नेल बेड का, ठीक है, एक आपका इस डिस्टॉर्टेड एंगल हो सकता है नेल बेड का। इसके अंदर क्लबिंग को हम चार ग्रेड के अंदर डिवाइड करते हैं, grade one, grade two, grade three, grade four. Grade one क्या होता है, इसके अंदर फ्लक्चुएशन ऑफ नेल बेड देखने को मिलेगा। सेकंड आपका मिलेगा जो ओब्लिट्रेशन होता है ना, सामरोथ विंडो, जब हम सामरोथ विंडो एंगल होता है उसके अंदर ओब्लिट्रेशन होता है तो हम बोलेंगे इससे ग्रेड टू क्लबिंग है। ग्रेड थ्री बोलेंगे यदि उसके जो नेल देखते हैं हम उसके अंदर पैरोट बीक अपीयरेंस आता है, ठीक है, ये ग्रेड थ्री हुआ। और ड्रम स्टिक अपीयरेंस आ गया ग्रेड फोर के अंदर। तो ये चार पॉइंट आपको याद रखने हैं जो क्लबिंग होता है उसके ग्रेड के अकॉर्डिंग, ठीक है, fluctuation, obliteration, parrot beak and drumstick appearance. तो ये है आपकी क्लबिंग के ग्रेड। लास्ट पॉइंट आता है जनरल Examination के अंदर दोस्त, लिम्फेडिनोपैथी। लिम्फेडिनोपैथी के लिए हम क्या करेंगे, हम बैक से देखते हैं, इंपॉर्टेंट बात, और आपका नेक, एक्सिलरी और फिमोरल एरिया के अंदर हम लिम्फ नोड होते हैं उनको एग्जामिन करते हैं। और आपको एक बात पता होना चाहिए, जो गुड जनरल Examination होता है ना, वो बिगेस्ट क्लू होता है एग्जाम डिजीज़ के प्रोविजनल डायग्नोसिस के लिए, ठीक है। तो ये छः पॉइंट आपको पढ़ने हैं जनरल Examination के अंदर। न, कौन से कौन से? नंबर वन पहला था एनीमिया, सेकंड था साइनोसिस, तीसरा था इक्टेरस, चौथा था इडिमा, पांचवा था क्लबिंग, सिक्स था लिम्फेडिनोपैथी। छह पॉइंट आपको पढ़ने हैं जनरल Examination के अंदर। अब हम आते हैं CNS Examination के अंदर। CNS Examination के दोस्तों मैं पार्ट बता देता हूँ कौन से कौन से हैं। पहला पार्ट होगा हायर मोटर फंक्शन, सेकंड होगा Cranial nerve Examination, तीसरा होगा आपका रिफ्लेक्सेस, फोर्थ चौथा होगा मोटर Examination और पांचवा होगा सेंसरी Examination. पांच पार्ट हैं CNS Examination के। तो पांच पार्ट के अंदर हम बहुत आसान तरीके से CNS Examination को ख़त्म करने वाले हैं। तो इसके जितने भी वाइवा क्वेश्चन है ना, सारे इसके अंदर आ जाएंगे, आपको अलग से कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो नंबर बनाता है higher motor function. Higher motor function के लिए देखिए, he who studies medicine without books sail a uncharted sea, but he who study medicine without patient does not go to sea at all. मतलब क्या है, ये विलियम ओस्लर का एक कोट है कि आप जो पढ़ता है medicine को विदाउट पैसे पेशेंट के, विदाउट बुक के, वो तो आपका कुछ पार्ट नहीं देख पाएगा, लेकिन जो बिल बिना पेशेंट के पढ़ता है ना medicine को, वो बिल्कुल समुद्र को नहीं देख पाएगा। तो मतलब पेशेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहता है इसके अंदर। तो पहले चीज़ आती है हायर मोटर मेंटल फंक्शन। तो इसके अंदर तीन चीज़ें पूछते हैं हम, तीन चीज़ देखते हैं, orientation to time, orientation to place, orientation to person. तीन चीज़ पूछेंगे कि भाई what is time, time क्या है डे, डे का भी ये पूछेंगे टाइम की ओरिएंटेशन जानने के लिए। प्लेस के लिए पूछेंगे कहाँ पर है भाई, तो अभी हॉस्पिटल पे है, घर पे है, कहाँ पर भी है। तीसरा पर्सन से पूछेंगे कि आस्क हु एम आई, कि मैं कौन हूँ, तुम कौन हो, इस तेरे साथ में है वो कौन है। तो ये तीन चीज़ें होती हैं हायर मोटर फंक्शन को देखने के लिए, orientation to time, place and person. ठीक है, और आपको लीडिंग क्वेश्चन को अवॉइड करना है इस इस केस के अंदर। तो तीन है, टाइम, प्लेस और पर्सन के लिए higher mental function, mental function. ठीक है, सेकंड आता है कि हम टेस्ट करेंगे एप्रेक्सिया। एप्रेक्सिया क्या होता है? Skilled action. स्किल्ड एक्शन में पूछेंगे, उससे कह सकते हैं कि पहला था आपका हायर मेंटल फंक्शन है उसको चेक करना, उसके बाद एप्रेक्सिया को चेक करना, स्किल्ड एक्शन को। इसमें क्या कहेंगे कि हम पेन को ओपन करो और फिर क्लो फिर से उसको क्लोज करने के लिए बोलेंगे। यदि फेल कर है बंदा, नहीं कर पा रहा है, तो वो कंडीशन आती है एप्रेक्सिया की। तीसरा आता है टेस्टिंग। इसके अलावा कौन सी कौन सी होती हैं कंस्ट्रक्शनल एप्रेक्सिया के लिए, उसके लिए हम ट्रायंगल ड्रा कर, ड्रा करवा सकते हैं, स्क्वायर ड्रा करा करवा सकते हैं। ठीक है, ये आपके हैं एप्रेक्सिया के लिए टेस्ट। उसके बाद नेक्स्ट आता है एफेजिया। एफेजिया क्या होता है? Aphasia is an impairment of language affecting the production and comprehension of speech and ability to read and write. ठीक है, लैंग्वेज का इम्पेयरमेंट है जिसकी वजह से आपको स्पीच और रीड और राइट में प्रोडक्शन और कंप्रहेंशन में प्रॉब्लम आती है, यह एप्रेक्सिया एफेजिया होता है। तो सबसे पहला स्टेप क्या करेंगे इस केस में, हम हम करेंगे establish if the patient is राइट और लेफ्ट हैंडेड सबसे पहले देखेंगे, ठीक है, डोमिनेंट कौन सा हैंड है। उसके बाद हम उसकी फर्स्ट लैंग्वेज पता करेंगे। उसके बाद आपका कॉम्प्रिहेंशन के लिए रिक्वायरमेंट होता है वर्निक एरिया, एक ब्रोकाज एरिया होता है। तो उससे हम क्या क्या क्वेश्चन पूछेंगे, what is your name and address, what is what is was your job, where do you come from. तो इन चीज़ों को आंसर देने के लिए उसे कॉम्प्रिहेंशन की जरूरत होगी, समझना, क्वेश्चन को समझना पड़ेगा तभी तो आंसर दे पाएगा। तो वो मेन काम होता है वर्निक, वर्निक एरिया का। यदि वो ऐसा कर पा रहा है तो मतलब लैंग्वेज में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मतलब एफेजिया नहीं है। यदि ये नहीं कर पा रहा तो हम कह सकते हैं कि एफेजिया की कंडीशन है, मतलब वर्निक एरिया के अंदर प्रॉब्लम है, इन क्वेश्चन का कॉम्प्रिहेंशन नहीं कर पा रहा है। तो नेक्स्ट आता है दोस्त इसके अंदर टेस्ट अंडरस्टैंडिंग। टेस्ट अंडरस्टैंडिंग क्या होता है कि हम पहले क्वेश्चन पूछेंगे येस और नो का आंसर से, सिंपल कमांड देगा वो, और यदि सक्सेसफुली वो कर पाता है, ठीक है, कि आप मतलब उसके अंदर कॉम्प्रिहेंशन की जरूरत नहीं है, बस वो अपने मोमेंट से आपको आंसर देगा। नेमिंग डेफिशिएंट क्या होता है, इसके अंदर बोथ ब्रोकाज और वर्निक एरिया की रिक्वायर होती है इस फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए। मतलब क्या है कि आपका टू वे वन वे आपका होता है नेमिंग डेफिशिएंट, मतलब टू वे को हम सिमेंटिक बोलते हैं कि can not name even on clues. आपका क्लूज देने के बाद भी दोनों साइड से एफर्ट हो रहे हैं लेकिन फिर भी नहीं दे पा रहा। और वन वे के अंदर है कि आपका सिर्फ पॉइंट करने के लिए बोल रहा है, यदि इन दोनों के अंदर प्रॉब्लम आती है तो मतलब नेमिंग डेफिशिएंट है। इसके बाद आता है दोस्त हमारा patient of offer an incorrect but related, मतलब आप आपने पूछा कि कोई चीज़ पूछी उससे रिलेटेड यदि आंसर देता है तो उसको बोलते हैं पैराफेजिया। मतलब पेन पूछा दिखा के कि क्या है ये, उसने पेंसिल बोल दिया तो हम बोल देंगे सिमेंटिक है, ठीक है। उसके बाद एक आता है नेक्स्ट फंक्शन इसे रिगार्डिंग के अंदर रिपीटेशन। इसके अंदर भी बहुत रिक्वायरमेंट होती है वर्ण Broca's area and Wernicke area. इसके अंदर हम क्या देखिए क्या पूछेंगे, asking the patient to repeat single word, short sentence और string of words such as number, name, कुछ भी रिपीट करने के लिए बोलेंगे। यदि रिपीट कर पाता है मतलब आपके दोनों जो एरिया हैं ब्रोकाज एंड वर्निक एरिया, मतलब वो फंक्शन कर रहे हैं, ठीक है। तो नंबर कौन से कौन से थे, repetition, naming deficit and text understanding, ये वाले पार्ट आ रहे थे हमारे हायर मोटर फंक्शन के अंदर। उसके बाद थोड़ा सा बच गया लास्ट सेकंड Cranial nerve Examination से पहले फ्लुएंसी। फ्लुएंसी के लिए सिर्फ आपका ब्रोकाज एरिया इन्वॉल्वमेंट रिक्वायरमेंट होती है। तो हम पूछ उसको फ्लुएंट क्या मतलब क्या होता है फ्लुएंट का, it maintain appropriate output volume and phrase length, मतलब फ्लुएंसी होती है यदि वो कर पाता है तो आपका मतलब है कि ब्रोकाज एरिया फंक्शन कर रहा है, यदि नहीं है तो आपका फंक्शन नहीं कर रहा है, ठीक है। तो चार चीज़ें हैं हायर मोटर फंक्शन के अंदर। सबसे लास्ट था फ्लुएंसी जिसके अंदर ब्रोकाज एरिया रिक्वायरमेंट होता है। उसके बाद आता है दोस्त रेपिटेशन, उससे उससे पहले था नेमिंग डेफिसिट, और आपका उससे लास्ट से एफेजिया और हायर मेंटल फंक्शन। ये चीज़ देखते हैं हम आपका हायर मेंटल मोटर फंक्शन के लिए, ठीक है। तो ये पांच चीज़ें थी जो हम जिससे पता करेंगे कि आपका जो हायर मोटर फंक्शन है पेशेंट के अंदर सही से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, ठीक है। तो ये पहला पार्ट था CNS का, higher motor function. Second part है Cranial nerve Examination. तो उससे पहले हम स्टार्ट करें, थोड़ा मैं पानी पी लेता हूँ। तो सेकंड पार्ट हमारा CNS Examination के अंदर ऑल Cranial nerve Examination. तो Cranial nerve आपको जैसे पता होगी ट्वेल्व होती हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं नंबर वन Cranial nerve ऑलफैक्ट्री कि इसमें देखो ये testing is often omitted unless there is a suspicious for inferior frontal lobe disease, ठीक है। मतलब मेनली इसको हम नहीं करते हैं, यदि आपका इंफीरियर फ्रंटल लोब डिजीज के अंदर कोई डैमेज है, प्रॉब्लम है, तभी हम इसको करने की कोशिश करते हैं। तो इसमें क्या होता है कि with eye close ask the patient to sniff a mild stimulus, मतलब हम उसको आई क्लोज करवा देंगे और कुछ उसको एडोरेंट हैं, कुछ स्मेल वाली चीज़ें हैं वो सामने उसके रखेंगे। हम पूछेंगे बताओ क्या है ये, कॉफ़ी टूथपेस्ट है, कॉफ़ी है, कुछ भी, मतलब खुद ही आंसर देना उसको। इसके अलावा हम आई मूवमेंट करेंगे। आई मूवमेंट के लिए कौन सी नर्व इन्वॉल्व होती है, जो एक्स्ट्रा ओकुलर मसल होती हैं, वो सप्लाई कौन करता है, three and four six cranial nerve. तो इनके अंदर मतलब इन्हीं का मेन टेस्टिंग होता है। तो आपका ये मेन था आई मूवमेंट का। तो इसके अंदर कौन से कौन से हैं देखिए, नंबर वन स्कैडिक मतलब कमांड के अकॉर्डिंग आपका कंट्रोल हो रहा है, तो आपको कंट्रोल होता है फ्रंट लोब के थ्रू। यदि परस्यूट मतलब परस्यू कर रहा है, वो मेन फंक्शन होता है ऑक्सीपिटल लोब का। और वेस्टिबुलर पोजिशनल है, ठीक है, वो आपका मेन फंक्शन होता है सेरिबेलर वेस्टिबुलर न्यूक्लियाई। और कन्वर्जेंस जो फंक्शन होता है थ्री आई मूवमेंट के अंदर, वो होता है मिड ब्रेन का, ठीक है। कई बार ये आपका डायरेक्ट नीट पीजी के अंदर इनका रोल आता है कि चार कंट्रोल है और चार आपको बताना चाहिए। सेकंड आता है दोस्त हमारा कि हम क्या क्या देखते हैं इस Examination के अंदर। टोसिस देखेंगे, स्क्विंट देखेंगे और निस्टेगमस देखेंगे, ठीक है, थ्री फोर सिक्स और फर्स्ट के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट नर्व आती है ट्राइजेमिनल नर्व। ट्राइजेमिनल मतलब आपका क्रेनियल नंबर फाइव। इसके अंदर सेंसरी मेन पार्ट होता है। तो हम टेस्ट क्या करेंगे, light touch and pin prick in each division on both side. जो वी वन होता है वी वन मतलब ऑप्थेल्मिक, वी टू मतलब मैक्सिलरी, वी थ्री मतलब मैंडिबुलर। तो वी वन फोरहेड वाले रीजन सप्लाई करती है, ये चीक वाले को या लोअर लिप वाले को। तो यहाँ पर हम टच, लाइट टच और पिन प्रिक करके पूछते हैं कि आपको फील हो रहा नहीं हो रहा, वो बताएगा उसके अकॉर्डिंग। तो उससे हमें आइडिया लग जाएगा कि ये नर्व काम कर रही है या नहीं कर रही। यदि आपका ऑल मेडलिटी है वो लॉस हो जाती हैं वन और मोर डिवीजन की, तो हो सकता है ये प्रॉब्लम आपकी सेंसरी रिलीज गैंग्लियन होता है वहाँ पर हो, उसका मोस्ट कॉमन कॉज होता है हेरपिस जोस्टर। यदि आपका सेंसेशन लॉस हो जाता है सभी डिवीजन के अंदर, वो हो सकता है कि आपका गैसरिन गैंग्लियन होता है, ट्राइजेमिनल गैंग्लियन का, वहाँ प्रॉब्लम हो सकती है। यदि आपको लाइट टच के अंदर प्रॉब्लम आती है तो आपको सजेस्टिव होना चाहिए कि जो ipsilateral hemisensory loss of light touch होता है ना, वो आपका पराइटल लोब लीजन के अंदर मेन कॉन्ट्रालेटरल साइड प्रॉब्लम होती है। ठीक है, ये आपके इंटरप्रिटेशन है कि आपको कुछ रिजल्ट मिले, रिजल्ट मिलने के बाद आपको कैसे क्या सोचना है। ठीक है, इनको समझने के लिए आपको थोड़ा न्यूरल एनाटॉमी पता होना चाहिए कि कैसे कैसे ये प्रॉब्लम हो रही है। और लास्ट है एक ट्रिगर एरिया, वो यदि ट्रिगर एरिया का मतलब है कि ट्रिगर जोन है तो उसके अंदर प्रॉब्लम आती है ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया के अंदर ये कंडीशन आती है। इसके अलावा आता है मोटर फंक्शन को चेक करने के लिए हम मसल मस्टिकेशन देखेंगे, वो आपका जो जा है उसको क्लोज करने के लिए बोलेंगे अगेंस्ट फोर्स। ठीक है, ये मेन होता है ट्राइजेमिनल नर्व के फंक्शन, एक आपका सेंसरी, एक आपका मोटर। ठीक है, ये आपके इस नर्व की बात हुई। अब हम बात करते हैं दोस्त हमारे नेक्स्ट है फेशियल नर्व। फेशियल नर्व के अंदर देखिए, फेशियल नर्व के अंदर आपका फेस की मसल सप्लाई, जो फेशियल नर्व फेस के अंदर किसको सप्लाई करती है, मसल ऑफ फेशियल एक्सप्रेशन को, ईयर के अंदर स्टेपिडियस को, और टंग के अंदर टेस्ट लेके जाती है and tear two third of tongue का। ठीक है, टीयर आपका जो पैरासिम्पैथेटिक सप्रेशन होता है लैक्रिमल ग्लैंड का सप्लाई होता है, पैरासिम्पैथेटिक सप्लाई, वो आपका टीयर्स के थ्रू होता है। तो आपका जो लो, लोअर मोटर न्यूरो इसके अंदर नो पालसी होती है, उसको हम मेनली बेल्स या एक सेकंड कंडीशन आती है रैमसन हैंसन सिंड्रोम, एक आपके आती है अपर मोटर न्यूरो आपकी नो पालसी। ठीक है, ये फंक्शन थे, ये दो टाइप की पालसी थी। तो आपको और इसके बारे में क्या पता होना चाहिए कि जो आपको जनरल रिफ्लेक्स है, general reflex, corneal reflex sorry, तो उसका मेन क्या काम होता है, ब्लिंकिंग। यदि आपको उसके अंदर एफरेंट होता है फिफ्थ नर्व, इफरेंट होता है सेवन्थ नर्व, तो मतलब आपका इस रिफ्लेक्स से आपका आइडिया लग जाता है कि आपका किसके अंदर प्रॉब्लम है। यदि आपका आईलिड की दोनों साइड ही फेल हो रहा है कॉन्ट्रैक्ट करने को, तो मेन रीज़न हो सकता है वी वन लीजन। यदि एक साइड इफेक्ट हो रहा है तो सेवन्थ लीजन मतलब फेशियल लीजन। यदि आपका subjective reduction in corneal sensation होता है तो पार्शियल वी वन आपका उसका रिस्पॉन्सिबल होगा।
और यदि एब्सेंट कॉर्नियल रिफ्लेक्स है can be early and objective sign for sensory trigeminal lesion, ठीक है। इसके अंदर ये कुछ इंटरप्रिटेशन थे। उसके बाद आता है दोस्त नेक्स्ट नर्व नाइन, टेंथ, ट्वेल्थ। नाइन्थ आपका गैग रिफ्लेक्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो इसके अलावा आपका सेंसरी आपका टंग से लेके जाता है, फेरिंग से लेके जाता है, मिडिल ईयर से लेके जाता है। मोटर इसका स्टाइलोफेरेंजियस को सप्लाई करता है और आपका पेरोटिड ग्लैंड को सप्लाई करता है। तो इनके रिगार्डिंग हम देखेंगे इनके फंक्शन करवा के, यदि आपका कर पाता है तो मतलब फंक्शन नॉर्मल है, नहीं कर पाता तो अब नॉर्मल है। टेंथ नर्व आपका कफ रिफ्लेक्स, नाइन्थ था कौन सा था, गैग रिफ्लेक्स। इसके अलावा आपका tympanic membrane, external auditory canal, external ear को सेंसरी सप्लाई करता है, वहाँ पर हम सेंसरी टेस्ट कर सकते हैं, पिन परी कर सकते हैं, टच कर सकते हैं। मोटर के अलावा muscle of palate, larynx, pharynx, उसकी फंक्शन देखेंगे, आवाज़ निकलवा के देखेंगे, बाकी चीज़ें ऐसे हम इसको टेस्ट करेंगे। ऑटोनोमिक आपका जो कैरोटिड बैरोरिसेप्टर होता है उसको सप्लाई वहाँ से एफरेंट फाइबर लेके आता है। ट्वेल्थ नर्व होती है हाइपोग्लोसल, इसके अंदर सेंसरी कुछ नहीं होता है। मोटर आपका टंग की जो इंट्रिंसिक मसल होती हैं उनका मूवमेंट करवाएंगे और जिससे हमें आइडिया लग जाएगा कि नॉर्मल है या अबनॉर्मल लीजन है। उसके बाद आता है दोस्त हमें पता होना चाहिए गैग रिफ्लेक्स के दो बातें होनी चाहिए, पता होनी चाहिए। एफरेंट कौन लेके जाता है गैग रिफ्लेक्स के अंदर, ग्लोसोफेरेंजियल। इफरेंट कौन लेके आता है, वेगस। मतलब देखिए आपका ब्रेन तक कौन लेके जाएगा, नाइन्थ नर्व, लेके कौन आएगा वापस, वेगस, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए। ये कुछ इंटरप्रिटेशन लिख रखी है मैंने आपका नीट पीजी पर्पज़ के लिए, आप पढ़ना चाहें तो मैं पढ़ देता हूँ, लेकिन आपको जो Clinical examination है उसके लिए इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं है। जैसे uvula moves to one side, यदि ऐसा होता है तो क्या इंटरप्रिटेशन होगा कि upper and lower motor neuron lesion हो सकता है वेगस का ऑन आइदर साइड। यदि आपका उसको यूवुला मूव नहीं कर रहा है सेइंग आ और गैग, तो मेन रीजन हो सकता है बाइलेटरल पैलेटल मसल वीकनेस। यदि आपका मूव तो कर रहा है लेकिन गैग के कारण मूव नहीं कर रहा है तो आपका नाइन्थ नर्व पॉलिसी हो सकती है। यदि मूला ऊला मूव कर रहा है वन साइड तो आपका क्या होगा कि अपर लोअर मोटर लीजन हो सकती है। दोनों सेम पॉइंट लिख रखे हैं मैंने ऊपर वाले ही गलती से, ठीक है, कोई बात नहीं। उसके बाद आता है नेक्स्ट नर्व का एसेसरी नर्व। एसेसरी नर्व देखिए स्टर्नोक्लेडोमास्टॉइड को सप्लाई करता है, ट्रेपेजियस को सप्लाई करता है, तो इसकी वजह से वीकनेस आ जाएगा, इसके अंदर प्रॉब्लम होगा तो, ठीक है। यदि आपका weakness of ipsilateral sternocleidomastoid and contralateral trapezius है, एक साइड एक, एक तरफ तो सेम साइड है, एक तरफ कॉन्ट्रालेटरल है, तो हम बोलेंगे कि अपर मोटर न्यूरॉन वीकनेस है ऑन इप्सिलैटरल साइड, मतलब कि आपका लीजन तो होगा स्टर्नोक्लेडोमास्टॉइड की साइड लेकिन अपर मोटर न्यूरॉन आपका पैरालिसिस होगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है एसेसरी नर्व के अकॉर्डिंग अंदर। उसके बाद आता है दोस्त हमारा reflexes.
Reflexes के अलावा दो पॉइंट है कि आपका यदि आपका ट्वेल्थ नर्व है उसके अंदर पॉलिसी आती है, कुछ प्रॉब्लम आती है, तो जो टंग होता है उसका डेविएशन होता है एबनॉर्मल साइड की तरफ। मतलब कि आपका यदि पॉलिसी है लेफ्ट साइड की तो लेफ्ट साइड ही डेविएशन होगा। यदि आपका प्रॉब्लम है फेशियल नर्व के अंदर तो आपका डेविएशन होगा नॉर्मल साइड की तरफ। मतलब कि यदि आपका प्रॉब्लम है राइट फेशियल नर्व के अंदर तो आपका प्रॉब्लम डेविएशन की साइड होगा लेफ्ट साइड, मतलब अपोजिट साइड, मतलब लेफ्ट नॉर्मल है तो नॉर्मल साइड होगा। तो आपको ये डिफ्रेंशिएट करने के लिए पता होना चाहिए ट्वेल्थ और सेवन्थ नर्व के अंदर टंग का किस साइड डेविएशन होता है प्रॉब्लम की वजह से, ठीक है। डायरेक्ट एमसीक्यू भी के अंदर रोल आता है, डायरेक्ट आपका फाइनल ईयर के अंदर कुछ पूछा, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आता है Reflexes। Reflexes के अंदर देखिए सबसे पहले आता है डीप टेंडन Reflexes। ये आपका ग्रेडेड किए जाते हैं अकॉर्डिंग टू फॉलोइंग स्केल। यदि आपका जीरो मतलब एब्सेंट, वन मतलब प्रेजेंट बट डिमिनिश्ड, सेकंड आपका नॉर्मो एक्टिव मतलब नॉर्मल तरीके से, तीसरा मतलब एग्जैजरेटेड, फोर्थ मतलब क्लोनस। तो ये आपके डीप टेंडन रिफ्लेक्स के ग्रेड होते हैं। इस अकॉर्डिंग बोलेंगे हम कि किस टाइप का रिफ्लेक्स है। तो इसके अंदर न कौन से कौन से हैं देख लीजिए। नंबर वन आता है, देखिए ये जो पहला पॉइंट है ना, प्रोटोकॉल मेथोडोलॉजी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Examination यही देखता है एग्जामिनर कि आपको stand right side of the patient, ये बात भूलनी नहीं है। और नंबर वन सबसे पहली चीज़ पता है आपको पूछना है, बताना है, tell what you are going to do to patient. यदि आपने नहीं पूछा ना, पूछ लिया तो एग्जामिनर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, नहीं पूछा ना आपको वही कह देगा कि तूने स्टार्ट कैसे कर दिया बिना पूछे ही, ठीक है। तो पूछना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके अलावा आपको जो मेथोडोलॉजी होते हैं, फॉर एग्जांपल जब परकशन होता है तो ज्वाइंट इन्वॉल्व जो मूवमेंट ज्वाइंट होता है ना, रिस्ट ज्वाइंट, उसको यूज़ करना है। और आपका रिलैक्स मसल कन्वेंस करना है रिलैक्स होने के लिए। उसके बाद आते हैं हमारे डीप टेंडन रिफ्लेक्स अपर लिम्ब के, उसके अंदर होते हैं तीन, bicep jerk, tricep jerk, supinator reflex. तो इसके अंदर आपको पता होना चाहिए नर्व और रूट वैल्यू। बाइसेप से कौन सप्लाई करता है, मस्कुलोक्यूटेनियस, तो सीधी सी बात है। ट्राइसेप्स कौन सप्लाई करता है, रेडियल, और स्पाइनेटर कौन सप्लाई करता है, रेडियल। तो इसके अंदर रेडियल दो रेडियल, इसके अंदर मस्कुलोक्यूटेनियस। लेकिन आपको कैसे याद रखना है, root value C five, C six, C seven triceps का और सी फाइव सी सिक्स आपका स्पाइनेटर का। आपको दो चीज़ें पता होनी चाहिए कम से कम, रूट वैल्यू एंड नर्व, इन जितने भी आपके डीप एंड रिफ्लेक्स हैं उनके। सेकंड आता है deep tendon reflex of lower limb, उसके अंदर दो आते हैं, knee jerk and ankle jerk. Knee jerk के अंदर आपका नर्व इन्वॉल्व होती है फिमोरल, इसके अंदर होती है टीबीएल, ठीक है। फिमोरल में तो ऊपर की तरफ, टीबिया थोड़ा नीचे होता है तो नीचे की तरफ। रूट वैल्यू इसके अंदर एल थ्री एल फोर, इसके अंदर एस वन एस टू, ठीक है। ये आपके डीप एंड रिफ्लेक्स की रूट वैल्यू है और आपका इन्वॉल्व होती हैं, वो आपकी है, याद रखनी है आपको। एग्जाम डायरेक्ट पूछता है कौन से रिफ्लेक्स है और कौन सा रूट वैल्यू करवाई जाती है। उसके बाद आता है हमारा प्लेंटर रिफ्लेक्स। प्लेंटर रिफ्लेक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट आता है। प्लेंटर रिफ्लेक्स क्या होता है कि आपका इसके अंदर हम lateral to medial aspect root value पता होनी चाहिए सबसे पहले, एल फाइव और एस वन, ठीक है, एल फाइव और एस वन आपकी रूट वैल्यू होती है प्लेंटर रिफ्लेक्स की। उसके अलावा लेटरल टू मीडियल एस्पेक्ट में आप जाते हुए क्या करेंगे, देखिए नंबर वन आता है आपका जो नॉर्मल जो रिफ्लेक्स होता है इस रिफ्लेक्स का, वो होता है फ्लेक्सर प्लेंटर, मतलब बेबेंस की साइन नेगेटिव, नॉर्मल होता है ये। यदि जो अबनॉर्मल आता है इसके अंदर वो होता है एक्सटेंसर प्लांटर, और इसको हम बोलेंगे बेबेंस की साइन पॉजिटिव। ये आपका अपर मोटर न्यूरॉन लीजन होता है उसके अंदर मिलता है। तो नॉर्मल कौन सा, प्लेंटर, फ्लेक्सर प्लांटर। अब नॉर्मल कौन सा, एक्सटेंसर प्लांटर। इसके अंदर बेबेंस की साइन नेगेटिव बोलेंगे, इसके अंदर बेबेंस की साइन पॉजिटिव बोलेंगे। और इसके अलावा विदड्रॉल प्लांटर होता है, ठीक है। ये आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट साइन है दोस्त, ये तो करवा के मानेगा आपके एग्जामिनर कि आपसे ये CNS का केस है ना आपके पास, तो प्लांटर रिफ्लेक्स तो करवाएगा ही कि आपका जो फुट का रीजन होता है वहाँ से आपको कुछ जैसे की का यूज कर सकते हो या कुछ ऐसा कुछ यूज करोगे जिससे आपको प्लेंटर, फ्लेक्सर प्लेंटर और एक्सटेंसर प्लेंटर के अंदर डिफ्रेंशिएट करना होना चाहिए। आपको यही पता होना चाहिए कि ये नॉर्मल होता है या अबनॉर्मल होता है। बेबेंस की साइन नेगेटिव इसके अंदर है, इसके अंदर पॉजिटिव है, तो ये आपको कम से कम पता होना चाहिए दोस्त CNS के रिफ्लेक्स के अंदर। तो ये बात की हम रिफ्लेक्स की, हम नेक्स्ट पार्ट करते हैं, थर्ड पार्ट, चौथा फोर्थ पार्ट CNS Examination के अंदर मोटर Examination. मोटर Examination के अंदर देखिए हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। टोन पढ़ेंगे, फिर हम पावर पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे, दो ही हैं ठीक है मेन, उसके बाद सेंसरी Examination आ जाएगा। तो टोन के अंदर देखिए रिजिडिटी का मतलब क्या होता है, resistance to passive movement. Lead pipe किसके अंदर होगा, एक्स्ट्रा पैरामिडल सिंड्रोम है ना उसके अंदर, ठीक है। रिजिडिटी का मतलब मतलब समझा सबसे पहले कि जो पैसिव मूवमेंट उनके अंदर रेजिस्टेंस यदि मिलता है तो हम बोलेंगे रिजिडिटी है। तो उसके अंदर टाइप आ जाता है रिजिडिटी के कि लेड पाइप किसके अंदर मिलेगा, एक्स्ट्रा पैरामिडल सिंड्रोम के अंदर। कोगविल किसके अंदर मिलेगा, पार्किंसन डिजीज के अंदर। Clasp knife type of rigidity किसके अंदर मिलेगा, upper motor neuron lesion type के अंदर। फ्लैसिडिटी क्या होती है, जब आपका टोन कम हो जाए, किसके अंदर कम होता है, लोअर मोटर न्यूरॉन लीजन के अंदर, ठीक है। तो ये बात थी हमारी टोन की। सेकंड आता है, हम सबसे पहले क्या करेंगे, अपर लिम्ब के अंदर हमने जनरल Examination किया, इसके हम दोनों फ्लेक्सर और एक्सटेंसर कंपार्टमेंट के अंदर देखेंगे इसकी टोन, ठीक है। मोटर Examination के अंदर टोन देखने के बाद यदि आपका प्रेजेंट है तो फेसिकुलेशन बोलेंगे, ठीक है। और उसके बाद आता है कि जो टोन होता है वो बेस्ट होता है अपर लिम्ब के अंदर, वो भी रिस्ट जॉइंट के अंदर, ठीक है। ये बात पता होना चाहिए हमें टोन के रिगार्डिंग। सेकंड आता है पावर। पावर में देखिए ग्रेड यूज करते हैं हम। यदि जीरो ग्रेड का मतलब है नो मूवमेंट, वन ग्रेड का मतलब होता है फ्लिकर और trace of contraction but no associated movement at a joint, ठीक है, थोड़ा सा ट्रैक्शन मूवमेंट है। सेकंड मतलब मूवमेंट विद ग्रेविटी एलिमिनेटेड, मतलब थोड़ा मूवमेंट है। तीसरा आता है मूवमेंट अगेंस्ट ग्रेविटी। फोर्थ है movement against a mild degree of resistance, ठीक है। लेकिन इसमें ऊपर वाले में रेजिस्टेंस अगेंस्ट आपका कोई मूवमेंट नहीं था। इसके अंदर मॉडरेट डिग्री ऑफ रेजिस्टेंस, इसके अंदर स्ट्रॉन्ग डिग्री ऑफ रेजिस्टेंस, और फिफ्थ मतलब फुल पावर। तो ये आपके पावर के ग्रेड है। तो आपके इसके अंदर क्या, क्या कौन से कौन से टेस्ट यूज करते हैं हम, ठीक है, हम डिटेल के अंदर नहीं देख रहे। Pronator drift sign, finger notch test, heel shin test and Beevor sign. ये जितने भी चार टेस्ट साइन है ये सारे आपके पावर को डिटेक्ट करने के लिए या पावर को देखने के लिए देख किए जाते हैं। उसके बाद आता है CNS के अंदर सेंसरी Examination. सेंसरी Examination में दोस्तों हमें पता होना चाहिए कि आपका कौन से कौन से सेंसरी होते हैं, crude touch, fine touch, temperature. इसके अंदर देखिए हम हैंड, इसको इसके अंदर हम हैंड यूज़ करेंगे, फाइन टच के अंदर कॉटन यूज़ करेंगे, टेम्परेचर के अंदर हम ट्यूनिक फोर और edge of knee hammer use करेंगे। इसके अंदर जो ट्रैक्ट इन्वॉल्व होता है वो होता है स्पाइनोथैलेमिक, इसके अंदर होता है पोस्टीरियर कॉलम, इसके अंदर स्पाइनोथैलेमिक, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कौन से कौन से ट्रैक्ट भी इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं। इसके अंदर पेन के लिए कम करेंगे पिन यूज, और जो पाथ यूज होता है वो होता है आपका स्पाइनोथैलेमिक। वाइब्रेशन के लिए हम यूज़ करेंगे ट्यूनिक फोक, जो पाथ यूज होता है वो होता है पोस्टीरियर कॉलम। ज्वाइंट पोजीशन के लिए हम यूज़ करेंगे फ्लेक्सिंग और एक्सटेंडिंग ज्वाइंट, और जो आपका पाथ यूज होता है इसके लिए वो होता है पोस्टीरियर कॉलम, ठीक है। ये बात की हमने सेंसरी Examination की। तो ऑर्डर क्या होगा दोस्तों, सबसे पहले हम करेंगे CNS Examination के अंदर हायर मोटर फंक्शन, उसके बाद हम Cranial nerve फंक्शन देखेंगे, उसके बाद हम मोटर Examination करेंगे, टोन देखेंगे, पावर देखेंगे, उसके बाद हम डीप टेंडन रिफ्लेक्स देखेंगे यदि ये आपको चेक करने के लिए बोलता है। उसके बाद हम कोऑर्डिनेशन देखेंगे अपर एंड लोअर लिम्ब के अंदर फॉर सेरिबेलर लीजन, यदि कोऑर्डिनेशन नहीं है तो हम सेरिबेलर के अंदर लीजन को सस्पेक्ट करेंगे। और लास्ट में हम देखते हैं सेंसरी Examination. तो ये छह स्टेप हैं आपका Examination के ऑर्डर को CNS के अंदर, ठीक है। CNS Examination हमने हमने डिटेल के अंदर डिस्कस किया है कैसे कैसे करने हैं। तो number one higher motor function देखने हैं, सेकंड क्रेनियल के फंक्शन देखने हैं, उसके बाद मोटर Examination देखना है, क्या देखेंगे मोटर के अंदर, टोन देखेंगे, पावर देखेंगे। उसके बाद हम फोर्थ देखेंगे डीप टेंडन रिफ्लेक्स देखेंगे। फिफ्थ हम देखेंगे coordination in upper and lower limb for cerebral lesion, ठीक है। लास्ट देखेंगे सेंसरी Examination. तो इस CNS Examination की बात की।
अब हम चलते हैं नेक्स्ट जो Examination है हमारा Abdominal Examination. ठीक है, तो ये तीसरा Examination है सी medicine के अंदर। नंबर वन हम जनरल Examination डिस्कस किए थे, सेकंड हमने आपका सी के अंदर Examination डिस्कस किया, तीसरा आपका है Abdominal Examination. तो इसके अंदर देखिए Examination के अंदर तो आपके मेन क्या होते हैं, इसके अंदर इंस्पेक्शन होता है, पैल्पेशन होता है, परकशन होता है और ऑस्कल्टेशन होता है। चार Examination मेनली किए जाते हैं, लेकिन कुछ साइन होते हैं, पहले हम साइन को देख लेते हैं फिर हम Examination में चलेंगे। जैसे एक साइन होता है स्पाइडर एंजियोमा, वो डायलेटेशन ऑफ वेसल को बोलते हैं। ये आपका चेस्ट, आर्म, ओवर आईवीसी यहाँ पर मिल सकता है। और यदि हायर लेवल ऑफ एस्ट्रोजन है उसके अंदर वेसल डायलेटेशन हो सकता है। ठीक है, इसका टर्म का नाम पता होना चाहिए। गाइनेकोमेसिया हायर एस्ट्रोजन की वजह से, आपका ड्यूप्टेरन कॉन्ट्रैक्शन, आपका जो आपका पाल्मर फेशियल कॉन्ट्रैक्शन होता है ना उसके अंदर वो उसको बोलते हैं। किसके अंदर मिलेगा? डायबिटीज, स्मोकिंग करने वाले के अंदर। तो लास्ट होता है पाल्मर इथेरमा, मतलब हाई एस्ट्रोजन की वजह से होता है। एक कुछ साइन थे ऐसे ही मैं लिख लिख रखे थे तो इसलिए बताया मैं ना मैंने आपको। तो लेकिन जो Examination है मेन आता है इसके अंदर first examination inspection, abdominal examination के अंदर। तो सबसे पहले राइट साइड ऑफ पेशेंट खड़ा होना चाहिए, पेशेंट सुपाइन पोजीशन में होना चाहिए और knee should be in slight flexed. तीन पॉइंट आपको पता ही होना चाहिए, मतलब करवाना ही है स्टार्ट करने से पहले। ऐसे स्टार्ट कर दिया ना तो एग्जामिनर आपको काफ़ी सुनाएगा। यदि क्या करेंगे हम, सबसे पहले शेप ऑफ एब्डोमेन देखेंगे, फिर हम डायलेटेड वेन ऑफ एब्डोमेन देखेंगे, चिरोसिस और पोर्टल हाइपरटेंशन होता है उसके अंदर आपने देखने को मिलती है नॉर्मली। उसके बाद हम लोकलाइज फुलनेस ऑफ एब्डोमेन देखेंगे। ठीक है, तीन चीज़ें देखेंगे, सबसे पहले शेप, डायलेटेड वेन और लोकलाइज फुलनेस। उसके बाद आता है शेप देख सकते हैं अम्बिलिकस का। उसके बाद हम शेप के अकॉर्डिंग काफ़ी आपको एक आइडिया लगता है। एब्डोमिनल मूवमेंट देखेंगे ड्यूरिंग रिस्पायरेशन। ठीक है, ये चीज़ें हम देखते हैं इंस्पेक्शन के अंदर। उसके बाद आता है कोलेटरल अराउंड अम्बिलिकस। तो आपका कैसे हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, जो आप कोलेटरल होते हैं अम्बिलिकस के अराउंड, उसके अंदर आपका जो मेनली क्या होगा, यदि अपर पार्ट है, अपर पार्ट में blood flow from umbilicus toward SVC, lower part के अंदर blood flow away from umbilicus, normal है। लेकिन जो आपका पोर्टल हाइपरटेंशन और आईवीसी ऑब्स्ट्रक्शन है ना, उसके अंदर चेंजमेंट हो जाता है। कैसे चेंजमेंट होगा देखिए, जो आईवीसी है, आईवीसी के अंदर अपर वाले पार्ट के अंदर blood flow away from umbilicus और लोअर पार्ट के अंदर blood flow toward the umbilicus, ये आईवीसी की कंडीशन आती है। और ये वाली जो कंडीशन लिख रखी थी ये पोर्टल हाइपरटेंशन की कंडीशन आती है। ठीक है, इन दोनों को डिफरेंशिएट करने के लिए कोलेटरल देखते हैं हम। उसके बाद शेप अम्बिलिकस से क्या पता चलेगा, यदि आपका वर्टिकल स्लिट है तो ओवरियन और पेल्विक ट्यूमर बोल सकते, सजेस्टिव होता है। हॉरिजॉन्टल स्लिट है तो हम चिरोसिस इंड्यूस एसाइटिस आपका सजेस्टिव होता है। किसके अकॉर्डिंग देखा हमने? ड्यू शेप ऑफ अम्बिलिकस को देखकर। सेकंड जो मेथड आता है, चार मेथड होते हैं, inspection, palpation, percussion, auscultation. Second method palpation. Position same रहेगी, हम स्टार्ट करेंगे सुपरफिशियल पैल्पेशन से, फिर हम डीप पैल्पेशन करेंगे। लीवर के अंदर हम स्टार्ट करते हैं राइट इलियक फोसा से, फिर अपवर्ड जाएंगे और आपका पैल्पेट करेंगे लीवर एज को बाय इंडेक्स फिंगर। स्प्लीन को हम कैसे करेंगे? एम्बिलिकस से स्टार्ट करते हैं और लेफ्ट हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन की तरफ जाते हैं। मेथड कौन से हो जाते हैं? हुकिंग मेथड हम यूज़ करते हैं लीवर को स्प्लीन, स्प्लीन को पैल्पेट करने के लिए। आपको पता होना चाहिए लीवर का कहाँ स्टार्ट करेंगे, स्प्लीन को कहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। ये नॉर्मल मेथड थे। तीसरा जो पैल्पेशन के अंदर आता है, ये दो ही हैं जो पैल्पेट करने होते हैं एब्डोमिनल Examination के अंदर, लीवर स्प्लीन। तीसरा जो हमारा मेथड था एब्डोमिनल Examination के अंदर वो था परकशन। परकशन में हम किसको परकशन करेंगे? परक एक तो आपका लीवर को, एक स्प्लीन को, एक असाइटिक असाइटिस को, फ्लूइड होती है उसको देखने के लिए। लीवर को परकशन करने के लिए हम स्टार्ट करते हैं fourth and fifth intercostal space से मिड क्लेविकुलर लाइन, वहाँ से स्टार्ट करेंगे और हम डाउनवर्ड की तरफ चलेंगे। लीवर डलनेस डिक्रीज होती है तो मतलब आपको नेक्रोसिस उस पार्ट के अंदर है और वो आपका कंडीशन हो सकती है फुलमिनेंट हेपेटाइटिस के अंदर। लीवर इनलार्ज है तो इनफ्लेट इनफिल्ट्रेटिव डिसऑर्डर का सजेस्टिव होता है, जैसे acute viral hepatitis, congestive hepatomegaly and infective cause. तो ये बात की लीवर के परकशन की। सेकंड आता है स्प्लीन के परकशन की। उसके कौन से कौन से स्पॉट देखे देखे जाते हैं? एक तो कैस्टल स्पॉट होता है, एक ट्रोप स्पेस होता है। इसके यदि डलनेस है यहाँ पर ट्रोप स्पेस के अंदर तो क्या सजेस्टिव होगा? स्प्लीन इज इनलार्ज, ठीक है। स्टार्ट कहाँ कहाँ से करेंगे हम? Second from anterior axillary line, फिर हम नीचे जाएंगे नाइन्थ इंटरकोस्टल स्पेस में। और एक मेथड जो यूज़ होता है वो होता है आपका निकजोन मेथड, ठीक है। ये आप स्प्लीन परकशन के लिए मेथड किए जाते हैं और उसके कुछ इंटरप्रिटेशन थे। लास्ट जो आता है वो आता है ऑस्कल्टेशन। हम कहाँ से करेंगे auscultation? Round umbilicus for to look intestinal sound, blood flow disturbance, bruise in liver, hepatoma case में रीनल आर्टरी स्टेनोसिस देखेंगे के लिए हम ऑस्कल्टेशन करेंगे। तो ये हम ऑस्कल्टेशन का बहुत कम पार्ट रहता है एब्डोमिनल Examination के अंदर। उसके बाद आता है एब्डोमिनल मेन एसाइटिस Examination. तो नंबर वन आता है साइन कौन सा होता है इसके अंदर? पेडल साइन। अब यूज नहीं किया जाता है कि आपका स्टेथोस्कोप होता है वो अम्बिलिकस के राउंड रखा जाता है ठीक है, इसे हम देखते हैं। शिफ्टिंग डलनेस और फ्लूइड थ्रिल भी किया जाता है, मेनली करवाया जाता है। शिफ्टिंग डलनेस क्या होता है, परकशन Examination ऑफ एसाइटिस। क्या होगा कि मिडिल साइड लेटरल साइड हमें जाना है और शिफ्ट टू अदर साइड, यदि पहले पेशेंट को अदर साइड शिफ्ट करेंगे, यदि फ्लूइड शिफ्ट हो रहा है अदर साइड तो आपका डलनेस बिकम टिम्पेनिक। ठीक है, तो ये आपकी शिफ्टिंग डलनेस ऐसे हम देखते हैं। एसाइटिस के अंदर दो Examination मेन होते हैं, shifting dullness and fluid thrill examination. तो फ्लूइड थ्रिल के अंदर हम क्या करते हैं, पेशेंट का हैंड है वो बीच में रखेंगे और हम टच अदर साइड से करेंगे और दूसरी साइड हम फील करेंगे। यदि आपको ऐसा फील होता है तो हम फ्लूइड थ्रिल Examination के अंदर आता है वो। ठीक है, शिफ्टिंग डलनेस और फ्लूइड थ्रिल आपको भी आप वीडियो देख सकते हो कि कैसे आपको करते हैं, लेकिन ये करवाए जाते हैं। तो नेक्स्ट पार्ट है दोस्तों रिस्पिरेटरी सिस्टम Examination. ठीक है, ऑलरेडी हम तीन कर चुके हैं, जनरल, CNS, एब्डोमिनल। रिस्पिरेटरी के अंदर वही चार चीज़ें देखते हैं हम, inspection, palpation, percussion and auscultation. Inspection के अंदर पोजीशन हम सिटिंग पोजीशन बेस्ट होती है। इंस्पेक्शन के अंदर पोजीशन सिटिंग पोजीशन, लुक क्या करेंगे हम, चेस्ट जो चेस्ट वॉल है ना उसे डिफॉर्मिटी देखेंगे कि आपका काइफोस्कोलियोसिस है, बैरल शेप चेस्ट है, कोबलर चेस्ट है, पीजन चेस्ट चेस्ट है। इससे हमें आइडिया लगता है कि क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है। फिर हम इंटरकोस्टल स्पेस को देखेंगे, इक्वल है इनइक्वल है। फिर हम वेनस कंजेशन है उसको देखेंगे, एसवीसी ऑब्स्ट्रक्शन केस में मिल सकता है। फिर हम ट्रैक क्या पोजीशन है उसको देखेंगे, वो आपका पेक्स बीट है। उसके बाद हम पेक्स बीट को देख सकते हैं। उसके बाद हम सिमेट्री ऑफ चेस्ट को देखेंगे, वो आपका ड्रूपिंग ऑफ शोल्डर है, कुछ मिल सकता है, इस कंडीशन चेंज हो सकता है। और मूवमेंट ऑफ चेस्ट देखेंगे, रेट, ब्रीथिंग पैटर्न। ठीक है, ये मेनली पांच छह चीज़ हैं, chest wall deformity, intercostal space, venous congestion, tracheal position and symmetry and movement of chest. ये हम इंस्पेक्शन के अंदर देखते हैं रिस्पिरेटरी सिस्टम Examination के अंदर। ठीक है, सेकंड आता है हमारा पैल्पेशन। पैल्पेशन के अंदर हम देखिए हम पैल्पेट क्या क्या करते हैं, पोजीशन ऑफ ट्रैक को पैल्पेट करेंगे, एपेक्स बीट को पैल्पेट करेंगे, symmetry of chest wall x x exception को पैल्पेट करेंगे, दोनों साइड हाथ रख के कि सिमेट्री कैसी है, मूवमेंट कैसा है, वो हम उसको पैल्पेट करेंगे। चेस्ट एक्सपेंशन मेजरमेंट भी कर सकते हैं और वोकल फ्रेमिटस हम देख पैल्पेट कर सकते हैं। ये पैल्पेशन वाली चीज़ें थी। परकशन हम क्या करेंगे कि place our finger vertical striking percuss corresponding area. ठीक है, जो जो नॉर्मल परकशन का मेथड होता है वैसे करते हैं। सिटिंग पोजीशन बेस्ट होती है। बैक साइड परकशन हम परकस आल्सो मतलब बैक साइड भी करेंगे। नॉर्मल मतलब नॉर्मल रेजोनेंस परकशन होता है। Tidal percussion with breathing change in percussion. ठीक है, उसमें के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम हो, क्या क्या डीडी हो सकता है, consolidation consolidation of lower lobe of lungs and subphrenic abscess के अंदर ही चेंजमेंट हो सकता है। ठीक है, ये परकशन की बात की। उसके बाद आता है दोस्त हमारा ऑस्कल्टेशन।
ऑस्कल्टेशन के अंदर हम क्या क्या करेंगे, ब्रेथ साउंड एंट्री को देखेंगे, उस ऑस्कल्टेट करेंगे, ठीक है। ये कम हो जाता है प्लूरल इफ्यूजन के अंदर, न्यूमोथोरैक्स के अंदर। फिर हम टाइप ऑफ ब्रेथ साउंड देखेंगे, रोंकाई है, क्रैकल है, क्रेपिटस है, जो भी होते हैं वो हम ब्रेथ साउंड को देखेंगे, ठीक है। वोकल रेजोनेंस देखेंगे आपको ऑस्कल्टेशन से, और अदर साउंड जैसे क्रिप्स है, रोंकाई है, प्लूरब है, ये हम देखते हैं, ठीक है। मेनली आपसे पूछेगा नहीं, मेनली आपसे आपके एग्जामिनेशन करवाए जाते हैं, वो पूछे जाते हैं कि आपका एक कुछ टॉपिक था, आपका कोई केस था, उसके रिगार्डिंग आप क्वेश्चन एक्सटेंड किए जाते हैं कि आप इसकी थ्योरी थ्योरी में बताइए। प्लूरल इफ्यूजन है तो प्लूरल इफ्यूजन के बारे में पूछेगा, आपसे ये नहीं पूछेगा कि आप कैसे रोंकाई और क्रेपिटस को डिफ्रेंशिएट करोगे, क्योंकि ये आपका पीजी लेवल के क्वेश्चन होते हैं, पीजी वालों को भी बहुत कम पता होता है इनका। नेक्स्ट आता है दोस्त हमारा फाइनल Examination, वो आता है सीवीएस Examination, ठीक है। सीवीएस Examination हमारा लास्ट Examination है medicine के अंदर। उससे पहले हम general CNS abdominal respiratory system already discuss कर चुके हैं। लास्ट Examination है सीवीएस Examination. तो इसके अंदर भी सेम वैसे ही चार होते हैं, इंस्पेक्शन, आपका पैल्पेशन, परकशन नहीं करते हैं हम। परकशन इसमें क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि यदि आपका कोई वेजिटेशन है, आपका जो वाल्वुलर डिजीज़ होता है, यदि वहाँ से वेजिटेशन वहाँ से हटा और आप ब्रेन के अंदर चला गया तो स्ट्रोक हो सकता है, इसलिए हम परकशन सीवीएस के अंदर नहीं करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इंस्पेक्शन की। इंस्पेक्शन आपका जेवीपी Examination होता है, वो हम मेनली इंस्पेक्शन करते हैं। जेवीपी Examination देखिए 45 डिग्री एंगल स्पाइन होता है, वो पोजीशन होती है। नेक मसल रिलैक्स होनी चाहिए। दो स्केल यूज़ किए जाते हैं, एक तो हाइट, हाइट के लिए हम देखेंगे आउटवर्ड और इनवर्ड। आउटवर्ड मतलब पॉजिटिव वेव मिलेंगे इसके अंदर, ए सी वी आपको ऑर्डिनेट होंगे। इनवर्ड के अंदर negative wave, X Y descent. इसके अलावा जेवीपी के अलावा पेरिकॉन्ड्रियम रीजन होता है, उसमें देखेंगे हम पल्सेशन, अपेक्स बीट देखेंगे, पेल्पो फिंगर, थ्रिल भी देखेंगे बेस ऑफ फिंगर से, और स्कार मार्क देखेंगे हम पेरिकॉन्ड्रियम में। स्कार मार्क आपका सर्जरी के जो कोई पार्ट सर्जरी है उसका पता चल, पता चल सकता है इसके अंदर। तो इंस्पेक्शन के अंदर जेवीपी Examination और पेरिकॉन्ड्रियम के अंदर जो एरिया है उसको हम देखेंगे। सेकंड आता है हमारा पेल्पेशन। पहला आता है इंस्पेक्शन, पेल्पेशन के अंदर अपेक्स बीट देखेंगे, किससे देखेंगे, बल्ब ऑफ फिंगर से। हीव देखेंगे वेंट्रल एस्पेक्ट ऑफ हैंड से। थ्रिल देखेंगे बेस ऑफ फिंगर से। तीनों चीज़ें पूछी जाती हैं, एपेक्स किसे देखोगे, हीव किसे देखोगे और थ्रिल किसे देखोगे। एरिया अपेक्स बीट देखते हैं हम, fifth intercostal space, mid clavicular line. Heave कहाँ देखेंगे, लेफ्ट पैरास्टर्नल एरिया। और थ्रिल कहाँ देखेंगे, एरोटिक एंड पल्मोनरी एरिया। तो तीन जगह हैं ये, अपेक्स, हीव और थ्रिल। ये हमें पता होना चाहिए कि लोकेशन कहाँ पर होती है, साइट कहाँ पर होती है। उसके बाद आता है दोस्तों ऑस्कल्टेशन।
तो ऑस्कल्टेशन में आपका हमें पता होना चाहिए पेरिकॉन्ड्रियम। पेरिकॉन्ड्रियम तो नॉर्मल तीसरा कौन सा होता है, परकशन। यहाँ पर मैंने बता दिया परकशन क्यों नहीं करते हैं। तो तीसरा कौन सा यहाँ पर ऑस्कल्टेशन। तो पेरिकॉन्ड्रियम हम देखेंगे इंटरकोस्टल स्पेस। इंटरकोस्टल स्पेस में फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में हम पैक्सबीट देखेंगे। इसके अलावा अगर मीटर वॉल साउंड देख सकते हैं इस एरिया में, मरमर देख सकते हैं, left ventricle S three S four देख सकते हैं। तो ट्राइकस्पिड एरिया होता है वहाँ पर हम right ventricle S three S four और टी आर और टी एस साउंड होते हैं वो हम देखेंगे। एरोटिक एरिया में देखेंगे फिर हम उसके बाद आपका जो बाकी स्पेस है पेरिकॉन्ड्रियम के अंदर वो देखेंगे। और आपको पता होना चाहिए मिडल साउंड को देखने के लिए जो बेस्ट पोजीशन होती है वो होती है लेटरल डिक्यूबेटस, और एरोटिक साउंड को सुनने के लिए बेस्ट लोकेशन होती है लीन फॉरवर्ड। ठीक है, डायरेक्ट एमसीक्यू पूछे जाते हैं। तो ये तीन Examination आपके सीवीएस के अंदर, ऑस्कल्टेशन, पैल्पेशन और आपका पहला था इंस्पेक्शन। ठीक है, तो आपको मैंने बता दे, बस समराइज़ कर देता हूँ हमने क्या क्या पढ़ा और वीडियो को हम कंक्लूड करते हैं फाइनली कि हमने डिस्कस किया था चार medicine के अंदर। सबसे पहले Examination हम जनरल Examination, उसके बाद हम CNS Examination पढ़ा था, फिर हमने Abdominal Examination, फिर रिस्पिरेटरी सिस्टम Examination, फिर सीवीएस Examination. इन पांचों को हम डिटेल के अंदर समझा है कैसे कैसे करते हैं, कैसे कैसे स्टेप होते हैं। तो होप कि इससे आपको एक अच्छा आइडिया लग गया होगा कि आप कैसे फाइनल Examination होता है, वो जो प्रैक्टिकल Examination होता है उसके अंदर कौन से कौन सी चीज़ें पूछी जाती हैं, कैसे कैसे करना होता है। मैंने वही आपके अंदर कुछ की टाइप क्वेश्चन पूछता है एग्जामिनर, वो बताए हैं, कैसे कैसे आपको प्रोसीड करना स्टेप वाइज वो भी बताया है। तो इससे आपको का-, काफ़ी अच्छा क्विक रिवाइज हो, हो जाता है यदि आपको थोड़ा मोड़ा इसके बारे में पता है तो आप इसको एक बार फिर से देख सकना। ठीक है, आप जिसको इस पॉइंट यही है, बस आपके रिगार्डिंग कुछ पॉइंट हो सकता है कि आपको इसके बारे में क्लियर ना हुए हो, उसको आप अपने गूगल से सर्च कर सकते हो, बुक से देख सकते हो। ठीक है, तो मेन जो medicine Examination था वो हमने लगभग पचास मिनट के अंदर पूरा एक घंटा भी नहीं लगा है, जो हमने पूरे medicine के मतलब तो टाइम फास्ट तो होगा ही, इतना इतना सारा मैंने कवर किया है वो एक साथ तो बहुत आराम से तो हो नहीं सकता है, तो इसलिए हमने थोड़ा जल्दी भी किया और ज़रूरी भी था वो एक क्विक रिवीजन के लिए। तो यदि इस वीडियो से फ़ायदा हुआ, आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल आइकन ऑन कर सकते हो, जिससे आपको जब भी मैं।